नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Prabhu Darshan Kare में। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और हम किस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं। दिवाली आने वाली है और माता लक्ष्मी जी को हर कोई अपने अपने हिसाब से प्रसन्न करने में लगा हुआ है। बहुत बड़े बड़े तंत्र मंत्र यंत्र की जरूरत नहीं होती है दोस्तों माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए। और थोड़े थोड़े पूजा पाठ, माता लक्ष्मी जी को पूजा पाठ मतलब क्या? माता लक्ष्मी जी को जब हम माँ कह रहे हैं, जब हम चाह रहे हैं माँ हमारे घर में रहे, तो दोस्तों माँ को थोड़ा तो मनाना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों हम उनकी आराधना, उनके पूजन, कोई मेहमान भी हमारे घर आता है तो भी हम उसको चाय पानी पूछते हैं। फिर माता को हम हमेशा के लिए स्थायी रूप से अपने घर पर आने के लिए कह रहे हैं दोस्तों। ऐसे में थोड़ी तो हमें उपासना करनी चाहिए। माता को अपने बच्चों पर जब प्यार आएगा तभी तो वो अपने घर पर आएंगी। दोस्तों एक छोटा सा उपाय होता है जो माता को प्रसन्न करने के लिए, मनचाहा वरदान पाने के लिए, जो कि अगर आप करेंगे तो माना जाता है कि माता लक्ष्मी जी ऑटोमेटिकली आपके घर पर आ जाती हैं। दोस्तों झाड़ू से जुड़ी कुछ बातों को आपको ध्यान रखना है। दोस्तों शास्त्रों के अनुसार झाड़ू को माता लक्ष्मी जी का ही रूप माना गया है और माना जाता है कि जिस घर में पूरी तरीके से साफ सफाई रहती है वहाँ पर सभी प्रकार के वास्तु दोष अपने आप खत्म हो जाते हैं और उस घर में पॉजिटिव एनर्जी का वास होता है। अन्न धन संपत्ति पाने के लिए आपको झाड़ू का प्रयोग करना चाहिए। एक छोटा सा प्रयोग आपको बता देती हूँ कि झाड़ू का आपको क्या करना है। जी हाँ दोस्तों, झाड़ू को आपको करना है, दान करना है आपको। दिवाली के दिन झाड़ू खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि दिवाली के दिन झाड़ू खरीद कर इसे पूजा कर कर अगले दिन इस्तेमाल करना चाहिए। झाड़ू के सही इस्तेमाल से घर के बहुत सारे वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। दोस्तों बहुत सारी धार्मिक मान्यताएं हैं हमारी झाड़ू को लेकर के, और जब हम धर्म की बात करेंगे तो दो झाड़ू का अपमान हमें नहीं करना चाहिए। अगर जिस घर में झाड़ू का अपमान होता है उस घर में माता लक्ष्मी जी का अपमान होता है। दोस्तों दिवाली के दिन अगर स्थायी लक्ष्मी जी का वास चाहिए तो आपको मंदिर में शुभ मुहूर्त में झाड़ू दान करना चाहिए। कैसे दान करना है वो आपको मैं बता देती हूँ। माता लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्ति के लिए अपने घर के आसपास किसी भी मंदिर में ब्रह्म मुहूर्त में यानी कि सुबह सूर्योदय के समय आपको तीन झाड़ू का गुप्त दान करना है। बिना किसी को बताए करे। अगर घर में कोई ऐसा मेंबर है क्लोज फैमिली वालों को ऑफ कोर्स पता ही रहेगा। अगर आप पति को पत्नी को बता दे पहले से ही, ताकि आपको एंड वक्त में कोई ना टोके। अर्ली मॉर्निंग जाकर के झाड़ू दान करना है आपको, और मंदिर में झाड़ू दान करने के लिए शुभ मुहूर्त में करें, ब्रह्म मुहूर्त में ही करें, जैसे कि दिवाली वाले दिन।
आप चाहे तो कोई और भी शुभ योग में इसको कर सकते हैं, जैसे कि पुष्य नक्षत्र हो, रवि नक्षत्र हो या कोई भी त्योहार हो, जैसे दिवाली हुआ, दशहरा हुआ, आखा तीज हुआ, इस दिन दान की महत्वता बहुत अधिक बढ़ जाती है। घर में स्थायी लक्ष्मी जी का वास होता है झाड़ू का दान करने से। और जिस दिन भी आपको यह काम करना है, जैसे दिवाली वाले दिन करना है आपको यह काम, तो एक दिन पहले ही आपको तीन झाड़ू खरीद करके ले आनी है। जब भी दोस्तों आप मंदिर जाए, तीनों झाड़ू को प्रणाम करें, माता लक्ष्मी जी से प्रार्थना करें कि हे माता रानी, मैं ये झाड़ू मंदिर में दान कराऊं, मेरी मनोकामना, इच्छा संबंधी जो भी रिलेटिव समस्या है वो आप दूर करें। दोस्तों अगर आप धनतेरस के दिन, दिवाली के दिन किसी नए घर में भी प्रवेश कर रहे हैं तो उस समय भी हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि नई झाड़ू को लेकर के घर के अंदर प्रवेश करना चाहिए। यह बहुत ही शुभ शगुन माना जाता है। इससे नए घर में सुख और समृद्धि का वास रहता है। दोस्तों झाड़ू को खुला रखना अपशगुन माना जाता है। मुख्य द्वार पर कभी भी झाड़ू नहीं दिखनी चाहिए। जब घर में झाड़ू आप यूज नहीं कर रहे हैं तो उसे नजर के सामने ना रखें। नॉर्थ दिशा की तरफ आप झाड़ू को छुपा करके रखें। आपको ध्यान रखना है झाड़ू को कभी भी पूजा घर, भंडार गृह, बेडरूम में, इन सब में नहीं रखना चाहिए। बेडरूम में झाड़ू को रखने से वैवाहिक जीवन में अनबन शुरू हो जाती है। आड़े दिन अगर त्योहार पे तो चलिए आप वेडनेसडे को झाड़ू खरीद लेंगे। आड़े दिन अगर आपको झाड़ू खरीदना है तो हमेशा कड़े वारों को खरीदना चाहिए। कड़े वार कौन से होते हैं? ट्यूसडे, सैटरडे और संडे को खरीदना चाहिए। जब भी आप झाड़ू खरीदें हमेशा और नंबर्स में खरीदें, इवन में नहीं खरीदें। इसका मतलब हुआ कि एक, तीन, पाँच, सात ऐसी गिनती में झाड़ू खरीदें। कभी भी आपको दो, चार, छः इस तरीके से झाड़ू नहीं खरीदनी चाहिए। दोस्तों आपको मैं बता दूं, तीन झाड़ू एक साथ अगर आप अपने घर के लिए लेते हैं तो बहुत ही लकी माना जाता है। झाड़ू को कभी भी खड़ा कर करके आपको नहीं रखना चाहिए। बहुत समय से यदि आप यूज कर रहे हैं झाड़ू को, उसको घर में ना रखें, फेंक दें। उसमें बहुत सारी नेगेटिव एनर्जी एक्यूमुलेट हो जाती है। भले ही वो टूटी ना हो, पर तीन चार महीने या पाँच महीने हो गए हैं झाड़ू पड़ी हुई है, उसको फेंक देना चाहिए। उसके स्थान पर आपको नई झाड़ू लेकर के आनी चाहिए। अगर झाड़ू काफी पुरानी हो गई है तो शनिवार को पुरानी झाड़ू बदलनी चाहिए और शनिवार को घर में साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। जो भी आप जाले आदि है या घर में जो भी डस्टिंग है, गंदगी है, अगर आप साफ करना चाहते हैं उसके लिए आप शनिवार का दिन चुने, आपके लिए बहुत ही लकी होने वाला है। दोस्तों झाड़ू को कभी भी पैर से आपको मारना नहीं चाहिए और झाड़ू को जलाना भी नहीं चाहिए। और ये बात विशेष रूप से ध्यान रखें, इससे माता लक्ष्मी जी का अपमान होता है। घर के मुख्य दरवाजे के सामने झाड़ू रखने से घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाती है। अगर आप रात के समय दिन में छुपा कर रखना है, लेकिन अगर आपके घर में नेगेटिविटी ज्यादा हो गई है, बहुत सारी मुसीबतें आ रही हैं, तो रात के समय घर के मुख्य दरवाजे के सामने झाड़ू रख दें। इससे घर में कोई भी नेगेटिव एनर्जी प्रवेश नहीं कर पाएगी।
ध्यान रखें, झाड़ू से एक से एक उपाय होता है। दिवाली पर हर उस चीज का पूजन करते हैं जो हमारे जीवन में सुख और समृद्धि लेकर आती है, लक्ष्मी जी की प्राप्ति के लिए मददगार होती है। इसीलिए झाड़ू जो है घर में साफ सफाई के रूप में काम लाई जाती है, उसे भी हम धन प्राप्ति का साधन मानते हैं। दोस्तों, धनतेरस और दिवाली के दिन झाड़ू खरीदने की परंपरा बहुत ही सदियों पुरानी है और इस दिन नई झाड़ू को खरीद करके उसका पूजन किया जाता है। आपको दोस्तों थर्सडे है, मुझे पता है लोग क्वेश्चन करेंगे मैम थर्सडे को झाड़ू नहीं लाते हैं, पर दोस्तों मैंने दूसरे वीडियो में भी आपको बताया है, वार और त्योहार दो चीजें होती हैं। अगर त्योहार कोई होता है तो वार नहीं देखा जाता, वार का आर्ट नहीं रखते हैं। जैसे त्योहार हो तो त्योहार ही मनाना चाहिए। इस दिन आपको सुबह सुबह नई झाड़ू खरीद कर लेकर आनी चाहिए। दिवाली के दिन जबरदस्त टोटका बता रही हूँ दोस्तों आपको, बहुत ही खूबसूरत उपाय है, आप ध्यान से सुने। और इस बार मेरी मान लें दोस्तों, मैं कितना भी काम होता है दिवाली वाले दिन कहीं पर भी रहूं, पूरा पूरा ट्राई करती हूँ कि नई झाड़ू दिवाली वाले दिन जरूर लेकर आऊँ। जी हाँ दोस्तों, लक्ष्मी माता जी की कृपा से मुझे धन के लिए कभी भी दुख नहीं पाना पड़ा है। आप ध्यान रखें दोस्तों, इस दिन झाड़ू खरीदने से पहले कि आप जो भी झाड़ू खरीद रहे हैं वो एक खरीदे, तीन खरीदे या पांच खरीदे, इस तरीके से झाड़ू खरीदना शुभदायी रहता है। नई झाड़ू जो आप लेकर आएंगे उसको पूजा से पहले अपने जो मंदिर है, पूजा रूम है, मंदिर है या ठाकुरवाड़ी है आपकी, उसमें ठीक से झाड़ू लगा लें और झाड़ू को किसी भी स्वच्छ और पवित्र स्थान पर रख दें। रात में जब आप लक्ष्मी पूजन कर लेंगे तो पूजन होने के बाद पूजा की थाली से जो कुमकुम और चावल है उससे झाड़ू का भी आपको पूजन करना है। और लाल रंग का जो पचरंगी नाड़ा होता है या कलावा, मौली आदि आपके पास हो, उस पर पांच बार आपको लपेटना है। इस प्रकार आपको झाड़ू का पूजन करना है। और दिवाली देखिए जो लक्ष्मी जी को घर बुलाने का त्योहार है, साथ ही साथ दरिद्रता को दूर भगाने का भी दिन होता है। मान्यता इस दिन है कि लक्ष्मी पूजन करने से लक्ष्मी जी की बड़ी बहन दरिद्रता दूसरे दिन घर को छोड़ के चली जाती है। जो भी पुरानी झाड़ू है दोस्तों, क्या चीज का प्रतीक है? अलक्ष्मी जी का प्रतीक है, दरिद्रता का प्रतीक है। इसीलिए आपको नेक्स्ट डे दिवाली के अगले दिन आपको ब्रह्म मुहूर्त में, इस बार शुक्रवार को पड़ रहा है, नेक्स्ट डे शुक्रवार को ब्रह्म मुहूर्त में झाड़ू से आपको पूरे घर की साफ सफाई करनी चाहिए। अगर मेड भी करती है तो कोई बात नहीं दोस्तों, कम से कम घर का मंदिर खुद झाड़ा करें। सफाई के बाद पूरे घर के कचरे को बाहर कर दें और साथ ही साथ उस झाड़ू को भी घर से बाहर ही आपको छोड़ देना है। ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से लक्ष्मी माता जी की जो बड़ी बहन है दरिद्रता या अलक्ष्मी जी, वो हमारे घर से दूर चली जाती हैं। दोस्तों, झाड़ू छोड़कर आने के बाद अपने हाथ पैर धो करके आपको अपने घर के अंदर प्रवेश करना चाहिए। किसी भी रूप में झाड़ू का अपमान नहीं करना चाहिए। किसी भी जानवर को चाहे कितनी भी मुसीबत हो जाए, झाड़ू से नहीं मारना चाहिए। अगर पॉसिबल हो, आप वर्किंग वैसे ना हो, शाम ढलने के बाद जरूरत ना हो तो झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। इन केस आपको लगाना भी पड़े तो कम से कम ध्यान रखें, घर का जो कचरा है उसको पैकेट में बांध करके अपने बाहर रख दे, किचन के बाहर, उसको बाहर मुख्य द्वार के बाहर ना फेंकें। कोई भी घर से अगर आप बाहर जाते हैं कोई शुभ कार्य के लिए तो भूल से भी झाड़ू उसके जाने के तुरंत 10 मिनट 15 मिनट तक ना लगाए। दोस्तों छोटी छोटी बातें होती है झाड़ू से रिलेटेड, अगर आप ध्यान रखेंगे तो माना जाता है माता लक्ष्मी जी का वास आपके घर पर हो जाता है। महालक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए मन चाहा मंत्र किसी भी चीज की जरूरत नहीं है दोस्तों। झाड़ू से जुड़ी अगर ये छोटी सी बात अगर आप ध्यान रखेंगे, महालक्ष्मी जी ऐसे भी आपको इस दिवाली मालामाल कर देने वाली है। कर लीजिए ये उपाय। सभी से फ्रेंड्स फैमिली से तुरंत इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी लोग इस इन्फॉर्मेशन का फायदा उठा सके, ध्यान से झाड़ू ला सकें। और हाँ दोस्तों, किसी भी तरीके की क्वेश्चन हो आप मुझे वीडियो के नीचे लिखकर जरूर पूछें, सब्सक्राइब कर कर रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू कनेक्टेड रहें। आज की वीडियो में बस इतना ही, लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ।
जी हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके।